Hello students and welcome back to your own channel Singh creations Education. NMC ने ऑफिशियल अपडेट रिलीज किया है अभी कुछ घंटों पहले ही, जो कि सभी NEET2024 के एस्पिरेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बच्चों, आप में से कई ऐसे बच्चे होंगे जिनके मन में ये डाउट होगा कि आखिर ये NEXTEXAM क्या है, क्या ये NEET से अलग है, क्या NEET देने वाले बच्चों को ये एग्जामिनेशन भी देना होगा, आखिर ये NEXTEXAM है क्या। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट समझाने वाली हूँ। छोटी वीडियो होगी लेकिन बहुत इंफॉर्मेटिव होगी, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि ऐसी कई ऑफिशियल अपडेट आप तक ज़्यादा जल्दी से जल्दी पहुंच पाएँ। तो बच्चों, सबसे पहली चीज़ आप लोगों को ये जानना है कि व्हाट इज NEXTEXAM, ठीक है। ये जो आपका NEXTEXAM है ये आखिर क्या एग्जाम है? एक्चुअल में ये एक क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है, एक लाइसेंसिंग एग्जामिनेशन है, जिसमें क्या होगा कि जब आप अपनी MBBS की डिग्री कंप्लीट करोगे तो आपकी MBBS की डिग्री तब तक वैलिड नहीं मानी जाएगी, तब तक आप मेडिसिन में परफॉर्म नहीं कर सकते हो जब तक आप नेक्स्ट का एग्जामिनेशन क्वालिफाई ना कर जाओ। आपको समझ में आया? ये एक क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है। दूसरी बात, आपको ये पता होना चाहिए कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। आप जब अपनी MBBS कंप्लीट कर जाओगे तो आप लोगों को नेक्स्ट का एग्जामिनेशन देना होगा, उसके बाद ही आपकी MBBS की डिग्री वैलिड होगी, अदरवाइज आपकी MBBS की डिग्री का कोई मतलब नहीं है। उसके अलावा NMC ने अभी कुछ घंटों पहले ही एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दी है, वो ये है, पहले कहा जा रहा था कि 2020 के जो स्टूडेंट हैं वो 2024 में अपना नेक्स्ट का एग्जामिनेशन देंगे, लेकिन ये चीज अब बिल्कुल खत्म कर दी गई है। जो बच्चे इस साल NEET एग्जामिनेशन, अगले साल आई मीन 2024 में जो NEET का एग्जामिनेशन देंगे, जो बच्चे 2024 में NEET का एग्जामिनेशन देकर NEET एग्जामिनेशन क्वालिफाई करने के बाद MBBS के अंदर फर्स्ट ईयर में आ जाएंगे, वो बच्चे फेब 2028 में यानी कि उनके फाइनल ईयर में अपना नेक्स्ट का एग्जामिनेशन देंगे। ओके, तो 2024 के लिए जो NEET के बच्चे जो हैं, जो प्रिपेयर कर रहे हैं NEET के लिए, उन बच्चों के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसके बाद 2025, 2026, 2027 इन सभी स्टूडेंट्स को अपने MBBS के फाइनल ईयर में नेक्स्ट का एग्जामिनेशन देना होगा, जिसके बाद ही उनकी जो डिग्री है MBBS की वो क्वालिफाई होगी, जिसके बाद ही उनकी जो डिग्री है MBBS की वो वैलिड होगी। तो बच्चों, आई होप आप लोगों को ये चीज़ क्लियर हो गई हो कि जो बच्चे NEET2024 देंगे ना, NEET2024 देने के बाद उनका फर्स्ट ईयर स्टार्ट होगा, उस फर्स्ट ईयर के बाद सेकेंड, थर्ड, उनके फाइनल ईयर के अंदर उन्हें एग्जामिनेशन देना होगा नेक्स्ट का for practising the medicine. Okay, उसके बाद ये ट्रेंड आगे चलता चला जाएगा, 2025 के स्टूडेंट 2029 में देंगे, ऐसे करके आपको आपके फाइनल ईयर में नेक्स्ट के एग्जामिनेशन को देना है। I hope आप लोगों को ये चीज़ क्लियर हो। अगर आपके मन में अभी भी NEXTEXAM को लेके कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। बच्चों, NMC ने ये चीज़ जो हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं डॉक्टर मनसुख मांडविया, इन्होंने बच्चों को, एम्स के जो ये मिनिस्टर हैं, इन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि जो नेक्स्ट का एग्जामिनेशन जो इंट्रोड्यूस किया गया है ना, बच्चों को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होगा NEET एग्जामिनेशन से। जितना लेवल NEET का होता है उसी लेवल के तौर पर आपका नेक्स्ट का एग्जामिनेशन भी किया जाएगा। और बच्चों को student would get their MBBS degree from individual universities but in order to be eligible for post graduate seat. इसका मतलब अगर उन्हें पीजी की सीट के लिए खुद को एलिजिबल करना है, उनको अगर अपनी MBBS की डिग्री चाहिए तो उन्हें नेक्स्ट का एग्जामिनेशन पास करना ही होगा। ये एक कंडीशन लगा दी गई है। तो अब बच्चों जो 2024 के एस्पिरेंट्स हैं वो अब अपना NEET का एग्जामिनेशन देंगे 2024 में, और उसके बाद अपना नेक्स्ट का एग्जामिनेशन दोगे आप अपने फाइनल ईयर में। तो I hope आप लोगों को ये चीजें क्लियर है। कोई भी डाउट है अगर आपके मन में, छोटा सा भी, बड़े से बड़ा, छोटे छोटा कोई भी डाउट NEXTEXAM को लेके, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बताओ ताकि आपका डाउट क्लियर हो सके। Okay, with that said, thank you so much. जुड़े रहिए इसी तरीके से चैनल के साथ ताकि हर नई अपडेट आपको जल्द से जल्द मिल सके। Have a good day, bye bye.